नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपका स्वागत है। दोस्तों अगर आपके पास bank of baroda में अकाउंट है और आप चाहते हैं घर बैठे virtual debit card create करना, अप्लाई करना, तो आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे बीओबी एप्लीकेशन की मदद से आप घर बैठे virtual debit card अप्लाई कर सकते हैं, वो भी फ्री में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जान लेते हैं कि कैसे आप virtual debit card bank of Baroda में क्रिएट करेंगे और अप्लाई करेंगे। आप इसका फुल प्रोसेस मैं आपको बताऊँगा आज के वीडियो में। वीडियो आपको बहुत इंटरेस्टिंग हो और बहुत अमेजिंग होने वाला है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और जान लेते हैं कि कैसे आप virtual debit card create करेंगे bank of baroda में। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं और पूरा फुल प्रोसेस जान लेते हैं। आप bank of baroda में virtual debit card create करना चाहते हैं तो चलिए इसको जान लेते हैं कि कैसे आप करेंगे। सबसे पहले आपको bank of baroda का बीओबी एप्लीकेशन होना चाहिए, जिसमें आपको लॉगिन कर लेना है। इसको मैं ओपन कर लेना हूँ, इसमें आपको लॉगिन कर लेना है। आप जब भी आप अकाउंट ओपन किए होंगे तो सिंपल सा आपको यहाँ से जा करके इसको लॉगिन कर लेना। मैं यहाँ पे पासवर्ड वगैरह डाल के लॉगिन कर ले रहा हूँ। यहाँ पे देखिए आपका अकाउंट ओपन हो चुका। अब आपको सिंपल सा करना है कि आपको virtual debit card create करना है। तो यहाँ पे कार्ड वाले ऑप्शन आपको मिल जाता है, यहाँ पे कार्ड वाले पे आपको सिंपल सा क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे वर्चुअल कार्ड का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं virtual debit card का, इस पे आपको सिंपल सा क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऐड वर्चुअल का आपको ऑप्शन आता है। यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर होता है, आपको अकाउंट नंबर सेलेक्ट कर लेना है। आपको नाम क्या चाहिए आपको यहाँ पे नाम भी सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका कार्ड का नाम होगा यहाँ पे नाम आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे सेलेक्ट आप टाइप, तो यहाँ पे Visa classic virtual card select कर लेना। यहाँ पे आपको एक्सपायरी डेट सेलेक्ट कर लेना है, तो आपको एक्सपायरी डेट, कार्ड वैलिडिटी आपको 2027 का मंथ आप जो भी सेलेक्ट करना चाहते हैं आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे कंफर्म वाले पे क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद आपको सिंपल सा काम करना, सिंपल सा फंडा है, यहाँ पे आपको प्रोसेस वाले बटन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्रॉम आपका नाम आएगा ये वर्चुअल, और यहाँ पे कंफर्म करने के लिए बोलेगा तो आपको कंफर्म कर लेना है। यहाँ पे आपको एक चीज़ आपको याद रखना है, आपका ट्रांजैक्शन पासवर्ड क्या होता है इसको यहाँ पे आपको पुटअप कर लेना है। तो आपको ट्रांजैक्शन पासवर्ड जो आपने क्रिएट किया था इसको यहाँ पे आपको पुटअप कर लेना है।
यहाँ पे आपको डालने के बाद आपको देखिए यहाँ पे virtual debit card का ऑप्शन आ जाएगा।
जैसे आप पासवर्ड डालेंगे आपका virtual debit card आएगा। यहाँ पे कार्ड नंबर, एक्सपायरी डेट आ चुका है। इस कार्ड की मदद से आप जा करके ऑनलाइन शॉपिंग वगैरह कुछ भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे रिक्वेस्ट सक्सेसफुली हो चुका, आपका virtual debit card जनरेट हो चुका। तो आप इस तरह से दो मिनट के अंदर आप अपने bank of baroda का virtual debit card जनरेट कर सकते हैं। अब इससे आपके virtual debit card का एक बेनिफिट ये है कि आपको क्या करना है, आपको घर बैठे ही आप जाते हैं ऑनलाइन कुछ भी खरीदना, आप इस कार्ड की मदद से जा करके आप ऑनलाइन सामान वगैरह खरीद सकते हैं। तो मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया virtual debit card, यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं, यहाँ पे टर्न ऑफ का सेट लिमिट का भी ऑप्शन है, यहाँ पे लिमिट वगैरह भी आप सेट कर सकते हैं। मैक्सिमम अमाउंट पचास हज़ार है, आप इससे विड्रॉल वगैरह कर सकते हैं। तो यहाँ पे लिमिट वगैरह सेट कर सकते हैं, कार्ड वैलिडिटी वगैरह आप सेलेक्ट कर सकते हैं, सारा है यहाँ पे। फिजिकल कार्ड, अगर आप फिजिकल कार्ड मंगाना चाहते हैं, अगर फिजिकल कार्ड आप मंगाएंगे तो आपको यहाँ पे आपको इसको चार्जेस देना पड़ता है, तीन सौ रुपये प्लस जीएसटी आपको चार्जेस देना पड़ेगा। तो आपको सात से आठ दिन के अंदर आपके ग, आपके घर पे पोस्ट द्वारा फिजिकल डेबिट कार्ड आपको भेज दिया जाएगा। बट फिजिकल डेबिट कार्ड का कोई ज़रूरत नहीं है, आप इसी कार्ड का यूज़ करके आप क्या कर सकते हैं, कोई भी ऑनलाइन शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं। यहाँ पे ब्लॉक कार्ड का भी ऑप्शन है, अगर आप कार्ड को ब्लॉक करना चाहते हैं तो आप जा करके आसानी से इस कार्ड को यहाँ पे ब्लॉक करने का ऑप्शन है। यहाँ पे ट्रांजेक्शन पासवर्ड आपसे मांगेगा, क्लिक करेंगे आप कार्ड को ब्लॉक भी कर सकते हैं। तो बहुत सारे यहाँ पे फैसिलिटी मिल जाता है। आप virtual debit card create करके आप फिजिकल डेबिट कार्ड चाहते हैं तो यहाँ पे फिजिकल डेबिट कार्ड का ऑप्शन है, यहाँ से भी जा करके आप मंगा सकते हैं। बट आपको फिजिकल डेबिट कार्ड के लिए आपको 300 प्लस जीएसटी देना पड़ता है, या आपको इसी काम से virtual debit card से सारा आप ऑनलाइन शॉपिंग वगैरह आप यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पे वाईफाई का सिंबल है, वाईफाई से भी आप शॉपिंग वगैरह आप कर सकते हैं, कहीं पे भी स्टोर वगैरह पे आप यहाँ पे सारा चीज़ आप कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे सारा टाइप करेंगे तो आपका सी वी वी वगैरह यहाँ पे आ जाता है जब ऐसे टाइप करते हैं तो। बहुत सारा ये सारा फैसिलिटी है, मैंने आपको बता दिया कि कैसे आप bank of baroda में जा करके दो मिनट के अंदर आप अपना virtual debit card create कर सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।